ट्रीक है टावर उसका खली रन्निंग हो रहा है सिम पढ़ा है जियो सिम पढ़ा है इसका मोडल है जियो मोबैल का एफ डबल टू जिरो बी जिरो डबल इसको माँ आन करके देखा रहा हूं जो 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 झालब एफ हुआ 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 है कि बीनी कि आए धे मिलेख। कि अलुब रेकर दौब से क्वेर दिए दिए देखिया तावल और रनिंग चल रहा है देखिया कि मापर उसको कर आप कर अपर प्रोब्लम कर सो ताम दिखाता आपकर उसका प्रोब्लम होता है यह नेक्टॉर राइशी को भूल्ट जाता है यह उसका कॉईल है यह जब कानेक्टर के पास से आता बूट जैसा के ट्राक गुसा भूसकी यहां आता है तरह से यहां पर सपला यहां पर सपले होता है ये मेन चीज़ है इसको आफ़ीोड को ट्रिसरोल्ड करना है या चेंज करना बहु क्याएं कोयल भी डेमेज हो जाने से को जो है को डेमेज हो जाता था तो वह काम नहीं कर रहा है तो फास्ट होई क ρोगाने तो इसको अधेक कुझ करना हो हो रीपारिंग करने लंबा वीडियो नहीं होगा रीपारिंग करके लेक्त वीडियो में देखाऊँगा लेकिन मैं दो तिन मोबाइल तो यह शेम प्रोब्लम मैं बना चुका हूं तो मैं सोचा वीडियो एक बना देता हूं तो यह शेम प्रोब्लम एक आया तो इसलिए मैं इसको आपको बता देता हूं प्रोब्लम कहां कहां से होता है सब्वाब पहले आप कापसिटर चेक करना है कोईल चेक करना उसके बजाएगा आई-सी को विस्षोर्ड मानना तब भी नहीं हुआ इसको चेंज करें नहीं करना को से शित्क नहीं होता है यह शा słu करक करना करें पदेटान के म 123 थे शाल जाताय जो आताहिया रिपारिंग में विजे घीरा देटे डामेज होगे शो पार्ट से तो आप उसको देखके चेक करके लगाना है तो यह द्यान से देखना इसको एक एक पार्ट चेक कर लेना है कौन सा एक भी नहीं रहे गया तो तो यह वाला यह वाला यह वाला सब चेक लेना आप उसको जब याद नहीं रहे गा तो अधर मोबाइल जो दूसरा मोबाइल से आ जब श किम लृट लगा ना कॉन सा पार्ट उखड गया तो इसकोफ़ने करें चेक इसको ऊज़ना इथर ने इफिर अकम आपस जो तो वो से 20 प्रॉर्ब्म मार्ट पूरा थोच्थाल इसब चेक करना इसके चार डिया त्रत करना नशाख नना इफThere हो तो जो गीरा हो तो तो नीचे भक से तूड़ जाता है तो इसको भी देखते ठीक है जब अच्छा खासा है कुछ प्राइलम नहीं है तो गीरा नहीं तो जाहतर यह बोल्टेज से प्राइल होता है क्योंकि जातर आदमी तो वह क्या गरते यूटूब में ज्यादा देखते ना वीडियो देखने से इसका प्रॉब्लम ज्यादा इसमें लोड पड़ता है वोल्टेज में हीट होगे तो यह डेमेज हो जाता है कापसिटर आगे डेमेज के कापसिटर जो है तो फिल्टर करके भूटेज को छोड़ता है ड्रॉब करके तो यह जातर कापसिटर पहले उसको कंट्रोल करता है वो खराब हो जाता है तो वह कापसिटर रिमूब कर देना है रिमूब करके एक दूसरा लगा के देखना है आपक कोई भी चेक करके कोई भी लगाना है कोई भी ठीक बताएगा लेकिन तो आप रिमूब करके दुसरा एक लगा के देखेंगे तो आप में इन नेच्ट बॉर्ट से एक बॉड है में मेरी बॉड इदर से मैं चुल के लागा चुका हो वो बोड में मैं देखा जाता है दो कि जो डेमेज होजाता हूँ तो उनके पास से ठीक है यहां से खूल के लागा नगा है यह कोईल में लगाया है तो यह सब डेटर मोबाइल है मैं उसको खरीदा हूँ पार्ट पड़ता ना अभी पार्ट इसका चार्जिंग आइसी प्रोब्लम तो जातर इसका भी चार्जिंग प्रोब्लम आता है तो चार्जिंग का कि खरी वहलू उसका रिडिंग होरा है चलता होगा लेकिन रखते नहीं तो वह भी प्रोब्लम होता है वह मैं नेक्स्ट गूडियो में आपको बताऊंगा ठीक है मैं बताया हूं लिंक दे जैता हम इसमें बता लूँ हो ठीक है है तो आप जाहाद तर यह करना कि एस साइट से ट्रीक है तो मैं आप इसको बना के आपको नेस्ट विडियो में आपको देखाता हो तैंक यू वाचिंग वीडियो तो आप लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शीड कीजिए आपके अपने अपने दोस्तों को भी जो रिपारिंग करते होगे उ यू